बैद्रुगेस वर्मा आपको मेरे यूट्यूब चैनल बाइलोजी क्लासेस बैद्रुगेस सर में आपका स्वाइब करता हूँ बच्चों आज हम लोग क्लास 12 का एक टॉपिक जो कैंसर चल रहा है उसके बारे में आगे हम लोग जानेंगे कल के डेट में मैंने कैंसर के बार का कॉजेज तो टॉपिक आज का क्या है कॉजेज आफ कैंसर तो चलिए उसको इस्टार्ट क्या जा है कॉजेज आफ कैंसर कॉजेज आफ कैंसर में अगर हम लोग जानें तो मैंने कल के डेट में आपको बताया था कि कैंसर जो होता है ये थ्री कॉजेज होते हैं टॉपिक क्या मों का कॉजेज आफ केंसर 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 के जो कॉजेज होते हैं उसमें सबसे फ़र्ष्ट जो कॉजेज है वो है फीजिकल सेकेंड जो है वो मेरे बच्छों को पता होगा कैमिकल और थार्ड जो है वो है मेरे बच्छों को पता होना चाहिए बायो लॉजिकल तो यह थ्र एजेंट है जिनके द्वारा कैंसर कॉज होता है तो कैंसर अगर कोई पूछे कि कैंसर का कॉज किसके कॉज होता है तो अब बताओगे ऐगे फॉस्ट एजेंट इज फीजिकल सेकेंड इज chemical and third is biological तो यह three agent होते हैं जो कॉजेज करते हैं cancer तो क्या होता है को जय करते हैं तो यह क्या करते हैं कि जो normal cells होती है normal cells उनको transform करते हैं cancerous neoplastik cells में किसे convert करते हैं मैंने अभी बताया है this agent sorry these agents ऐल जिद्गेंट्स कौज कैंसर यह एजेंट्स जो होते हैं वह कैंसर को को गोज करते हैं और कैसे कौज करते हैं तो यह इंडीउस कर देते हैं नॉर्मल सेल को कि वो किसमें ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं वो ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं आपके Cancerous Neoplastics Cells में यह आप लोग याद रखेगा तो चलते हैं एक एक एजेंट के बारे में जानेंगे कि फीजिकल एजेंट के अंतरगत कौन-कौन से फैक्टर कंपोनेंट आते हैं जिनके द्वारा कैंसर कौज होता है तो फीजिकल में अगर हम बात करें तो इसमें टू पार्ट्स में डिवाइड है एक है आप लोग का नॉन आयोनाइजिंग एजेंट नॉन आयोनाइजिंग नाइजिंग और इसके वाद सेकेंड है वो है आयोनाइजिंग नॉन आयोनाइजिंग के अंतरगत जो आएगा वो है आपका यूवी रेज यूवी रेज जो है ये नॉन आयोनाइजिंग है और आपका जो आयोनाइजिंग में आएगा वो होगा एक्स रे एंड गामा एक्सले और गामा रेज जो होते हैं यह आपके आइनाइजिंग एजेंट है और नान आइनाइजिंग में बेटा आएगा यूभी रेज और यह दोनों केंसर के कौज होते हैं यह दोनों जो फीजिकल एजेंट में आते हैं यह केंसर के कौज होते हैं यह आप लोग याद सब्सक्राइब करें तो चलिए हम लोग तो आता है वह आपका है इस स्मोग तो बैको है तो यह क्या मीकल के अंतरगात आता है जिससे cancer cause होता है यह आप लोग याद रखेगा ओके इसके बाद थर्ड जो आता है वो होता है आप लोग का biological थर्ड जो आता है वो क्या होता है आपका biological अब biological के अंतरगत जो आते हैं वो है वाइरस biological के अंतरगत जो आएंगे वो आपके होंगे वाइरस और यह वाइरस जो होते हैं जो आपके biological एजेंट पर आते हैं वाइरस उनको हम नाम देते और को जेन और को जेन वाइरस इसे ने किया जाता है और जो जीन इनके पास होता है इन वाइरस के पास जो पॉज करता है के कैंसर उसको नाम देते हैं आनको जीन उनको नाम क्या देते हैं आनकोजीन और जो वाइरस इसमें कौज करता है उसको नाम देते हैं आनकोजेनिक वाइरस और आनकोजेनिक वाइरस जो आनकोजीन को कंटेन करता है उस वाइरस को नाम देते हैं आनकोजीन वाइरस और आनकोजेनिक वाइरस और इस वाइरस को contain gene that cause cancer name oncogee ओके वेटा तो यह है तो यह जो agent होते हैं यह क्या करते हैं कि जो physical और chemical जो agent होते हैं यह क्या करते हैं कि DNA को damaging करते हैं DNA को damaging करते हैं DNA के sequence में changes लाते हैं और जब DNA के sequence में changes लाते हैं तो वह region बनता है किसका cancer का तो मैं आसा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा causes of cancer इसके otherwise बेटा याद रुखना है जो cells होती है उनके पास cancerous gene present होते हैं याद रखेगा जो हमारी normal cell होती हैं उनके पास cancerous gene present होते हैं और जो inactive form में होते हैं जिनको हम लोग नाम देते हैं प्रोटो आनकोजीन नाम क्या देते हैं प्रोटो आनकोजीन याद रखेगा प्रोटो आनकोजीन जो इनक्टिव फॉर्म होता है और यह हमारे normal cell में present होती हैं और यहीं प्रोटो आनकोजीन जब हमारे यह एजेंट इन्डिउस करते हैं हमारे cell को तो यह प्रोटो आनकोजीन किसमें convert हो जाते हैं और आनकोजीन में जब यह convert होते हैं तो यह क्या करते हैं कि normal cell को transform कर देते हैं किसमें cancerous neoplastic cell में और यही कौज होता है cancer का तो मैं आसा करता हूं कि आपको याद होगा जिसे एक तरीके का आपके बुक में दिया गया C-C-onkogen दिया है उसका meaning है cellular oncogen जो cellular oncogen होता है मतलब cell के अंदर gene present होते हैं और वही जीन को जब कोई agent induce कर देता है तो transform हो जाते हैं हमारे normal cell किसमें cancerous cell में यह आप लोग याद रखेगा इसके बाद आप लोग को मुझे जो टॉपिक बताना है इस cancer में वह है आपका cancer detection and diagnosis अगला जो टॉपिक है वह है cancer detection and diagnosis तो चलिए उसके बारे में हम लोग जाने cancer detection and diagnosis तो cancer को कैसे detect करेंगे और कैसे डाइडेंगे इसमें हम लोग को जब study करेंगे तो इसमें दिया गया है आपका कि अगर आपको cancer से बचना है तो क्या करना पढ़ेगा अर्ली डिटेक्ट करना पढ़ेगा और अर्ली डिटेक्ट करके ही हम cancer से बच सकते हैं तो अर्ली डिटेक्शन इसेंसियल होता है cancer के treatment के लिए cancer से बचने के लिए जिसमें से जो टेक्निक की यूज की जाती है उसमें सबसे पहले हैं बायोप्सी कि सेकंड जो है histopathological study और histopathological study के अंतरगत हम tissue blood और bone marrow में cells के बढ़े हुए number अब cells के जो number बढ़े हुए है इंके बारे में हम study करते हैं यह आप लोग याद रखें वायोप्सी में क्या होता है tissue के हम study करते हैं और जहां पर जो suspected tissue होते हैं उनको हम कट करके और उसको टेस्ट करते हैं और उसके लिए उसको small section में कट करके उसकी टेस्टिंग की जाती है microscope से टेस्ट किया जाता है और पता चल जाता है कि number आप cell increase किये हैं कि decrease है तो यह सभी किया जाता है किसके अंतरगत तो हमारे बायोप्सी के अंतरगत इसके अधरवाइद और भी बहुत सारे टेक्निक है जो यूज किये जाते हैं cancer को डिटेक्ट करने के लिए जैसे में MRI है दूसरा जो आपका CT scan है एक्सरे रेडियोग्राफी इन सभी का भी प्रियोग किया जाता है cancer को डिटेक्ट करने के लिए तो मैं आसा करता हूँ कि आपको सभी मेरी बाते समझ में आ गए होगे अगर कोई doubt होगा तो please आप मुझे पूछ लेज़ेगा तो अगले वीडियो में आगे का topic हम देखेंगे ओके thank you